नमस्कार दोस्तों, I B C के वीडियो सेशन में फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपने पहले सेशन में आ, देखा कि wordology पढ़ाई शुरू करने से पहले क्या क्या चीज़ जानने की जरूरत है। इसमें हमने बहुत सारी चीज़ें बताई, synonyms, antonyms, one word substitution, homophones, बहुत सारी चीज़ें बताई। I hope कि आप उन चीज़ों को कंप्लीट कर लिया होगा आप लोगों ने। तो चलते हैं नेक्स्ट सेशन में, और ये है हमारा wordology. चलिए मैं आपको पहले बताऊं कि wordology I B C L one का मतलब क्या हुआ। wordology आपने पिछले सेशन में समझ लिया हुआ है, a study of words. I B C actually I B C हमारा एक रेसिडेंशियल इंस्टीट्यूट है जहां बच्चों को चौबीस घंटे रख करके कंपटीशन की तैयारी कराई जाती है, और इसका फुल फॉर्म है international boarding boarding college. So ये हो गया I B C. L one का मतलब हो गया लेसन वन। आज से हम लोग फर्स्ट लेसन शुरू कर रहे हैं और इस तरह से आ, हम शुरू करेंगे। आप नीचे देख रहे हैं ए लिखा हुआ, इसके अंतर्गत फर्स्ट में शुरुआती हमने किया ए से, क्योंकि हमने जो भी वर्ड्स फॉर्मुलेट किया है वो alphabetical ऑर्डर में किया हुआ है। तो इस पेज में और आने वाले कई पेजेस में हम देखेंगे कि ए से बने हुए इंपॉर्टेंट वर्ड्स होंगे जो कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। हालांकि इसमें हाईलाइटेड जो वर्ड्स है वो केवल ए से नहीं है, हाईलाइटेड वर्ड्स कमजोर से कमजोर विद्यार्थी को ध्यान में रख करके किया गया है। बट आप जो ऑन एन एवरेज स्टूडेंट है जिसकी इंग्लिश पहले से बेटर है, तो वो इसमें देखेंगे कि ए से शुरू होने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से सिलेक्टेड वर्ड्स दिए गए हैं। इसमें कहानी बनाई कर दी गई हुई है जिसकी सहायता से आपको समझना आसान और इंटरेस्टिंग हो और आप आसानी से वर्ड मीनिंग पे कमांड कर सकें। ये पूरे पैसेज में प्रत्येक पैरा को पहले मैं पढ़ूंगा, फिर उसका हिंदी बताऊंगा और फिर एक एक वर्ड का डील करूंगा। तो आप ध्यान दें ताकि आपको पढ़ने में आसानी हो जाए। इसकी बुक आपके पास ऑलरेडी उपलब्ध होगी। उस बुक में हमने ये सारे वर्ड मीनिंग का हिंदी भी दे रखा है और साथ साथ पैराग्राफ के नीचे पूरे पैराग्राफ का हिंदी भी मैंने दे रखा है। तो I hope कि वो बुक आपके पास है और उस बुक की सहायता से आप ये स्टडी कर रहे हैं, और मैं फिर यहाँ समझा रहा हूँ डिटेल्स में। Your girlfriend asks you to telephone her between seven and eight P M. That is the time when she expects her dad to be out of the house. You ring her up at seven fifteen, expecting a hi darling from the other end. But the voice that falls in your ears is that of her dad.
What happens to you? You are taken aback. You are shocked because you hear something unpleasant or unexpected. You then cannot respond at once. चलिए अब हिंदी के साथ पढ़ते हैं। Your girlfriend asks you to telephone her between seven and eight P M. आपकी गर्लफ्रेंड आपसे कहती है कि आप उसे सात एवं आठ बजे के बीच में फोन करिए। That is the time, यह वही समय होता है when she expects her dad to be out of the house, जिस समय उसे उम्मीद होती है कि उसके पिताजी घर से बाहर होंगे। You ring her up at seven fifteen expecting a hi darling from the other end. आप यह उम्मीद करके उसे फोन करते हैं सवा सात बजे कि दूसरी तरफ से आवाज आएगी हाय डार्लिंग का। But the voice that falls in your ears is that of her dad. लेकिन जो आवाज आपके कानों में पड़ती है वो होती है उसके पिताजी की। What happens to you? फिर आपको क्या होता है? You are taken aback, आपको सदमा लगता है। You are shocked, आपको सदमा लगता है। Because you hear something unpleasant और अनएक्सपेक्टेड, क्योंकि आप कुछ ऐसी चीजें सुनते हैं जो अप्रिय होती है और जिसकी आपको उम्मीद नहीं रहती है। You then can not respond at once, आप तुरंत में कोई जवाब नहीं दे पाते हैं, कोई प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं कर पाते हैं। चलिए एक एक करके वर्ड सीखते हैं। Your girlfriend asks, देखो आस्क वर्ड है और आस्क मतलब कहना, पूछना, ये मीनिंग होता है। तो आप लिखते चलेंगे, वैसे आपकी बुक में ऑलरेडी लिखी हुई मिलेगी। Let me take some deep colour. तो your girlfriend asks you, आपकी गर्लफ्रेंड आपसे कहती है टू टेलीफोन हर, कि टेलीफोन, देखो यहाँ पे टू टेलीफोन, देखो टेलीफोन वैसे नाउन है लेकिन टू लग गया इसे पहले। यहाँ पर ये नाउन का काम नहीं कर रहा है, यहाँ पे टेलीफोन मतलब हो गया फोन करना, जबकि टेलीफोन का मतलब होता है फोन। या टू लग गया, या वर्ब का काम कर रहा था। टू टेलीफोन, फोन करने के लिए आपको कहा her between seven and eight P M. देखो बिटवीन, हमारे पास एक महत्वपूर्ण वर्ड आया बिटवीन। बिटवीन का मतलब होता है दो के बीच। क्या होता है? दो के बीच। और दो से अधिक के बीच के लिए एक वर्ड है हमारे पास एमंग। एमंग का मतलब होता है दो से अधिक के बीच। अब देखो जैसे इसका एग्जांपल लेते हैं, बिटवीन राम एंड श्याम, दो के बीच हो गया। अब between Ram and Shyam and Mohan, क्या सही है? नहीं। Among Ram, Shyam and Mohan, दो से अधिक हो जाए तो एमंग और दो के बीच रहे तो बिटवीन। एक और टर्म यहां सीखने वाली है, वो है कि बिटवीन अपने बाद एंड लेता है। बिटवीन अपने बाद क्या लेता है? एंड लेता है। आप देखो यहां पर एंड है, बिटवीन अपने बाद एंड लेता है। अक्सर एग्जाम में टू देख करके गलत दिया जाता है, तो बिटवीन के बाद टू नहीं आ सकता। बिटवीन के बाद जब भी आएगा तो क्या आएगा? एंड आएगा। एग्जाम में आपको दे देगा between seven to eight P M, that is wrong. क्या होगा? Between seven and eight P M, seven और एट के बीच में एंड लगेगा, टू नहीं लगेगा। तो बिटवीन अपने बाद एंड लेता है, टू नहीं लेता है। देखो, your girlfriend asks you to telephone her between seven and eight P M. यहाँ पे पी एम लिखा हुआ है, आप पी एम से क्या समझते हैं? देखो पी एम का मतलब तो प्राइम मिनिस्टर भी होता है, बट यहाँ प्राइम मिनिस्टर का मतलब नहीं है। ए एम पी एम समय से संबंधित बात है। एम का मतलब होता है एंटी मेरिडियम और पी एम का मतलब होता है पोस्ट मेरिडियम। इसके बाद एम है, let me write down properly, ante meridiem and post meridiem. देखो, लेकिन अगर आप एक साथ लिखेंगे पोस्ट मेरिडियन हो जाएगा, तब आप ज्यादा प्रेफर करें ante meridiem and P M for post meridiem. Let me tell you one more thing, anti has two meanings. एक देखो एंटी लिखने का टेक्निक है ए एन टी I और दूसरा है A N T E. These are similar sounding words, homophones, लेकिन दोनों का मीनिंग अलग है। आई वाले का मतलब हो गया विपरीत, उल्टा, और ई वाले का मतलब हो गया पहले। तो हम अभी जो पढ़ रहे हैं एंटी मेरिडियन या पोस्ट मेरिडियन, मेरिडियम वो है क्या? एंटी वाला है। तो anti meridiem means A M और post meridiem means P M. Okay, तो I hope कि पी एम का मतलब समझ में आ गया होगा और आपको कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। एक और बात मैं यहाँ में क्लियर कर दूं कि ए एम पूरा कैपिटल में भी लिखा जाता है और जनरली लोग शॉर्ट में लिखते हैं तो ए डॉट एम डॉट, हालांकि आप बिना डॉट के भी लिखेंगे तब भी सही है। पी एम जब कैपिटल में लिखते हैं तो कोई डॉट नहीं देते हैं, जब आप शॉर्ट में लिखते हैं तो डॉट के साथ भी दे सकते हैं, बिना डॉट के भी आप दे सकते हैं, that is not wrong. तो कंफ्यूज नहीं होना है इसमें।
There are different ways of writing and these ways are acceptable. You must not bother about it. Okay, तो पहला लाइन क्लियर है। That is the time, that is the time when she expects her dad to be out of the house. या वही समय होता है जिस समय उसे उम्मीद होती है कि उसके पिताजी घर से बाहर होंगे। तो चलिए मैं देखता हूं इसमें क्या हमारे लिए सीखने की चीज है। एक्सपेक्ट्स, एक्सपेक्ट एक्सपेक्ट मतलब होता है उम्मीद करना। एक्सपेक्ट मीन्स उम्मीद करना। एक और है याद रखना, एक्सेप्ट। एक्सेप्ट मतलब होता है को छोड़कर, और एक होता है एक्सेप्ट, स्वीकार करना। तो ये सिमिलर वर्ड्स है, आप याद कर लेंगे। एक्सेप्ट, एक्सेप्ट में ये दोनों पार्ट एक जैसा है। एक्सेप्ट को छोड़कर एक्सेप्ट, एक्स, एक्स मतलब होता है बाहर। आप जानते होंगे कि अक्सर आप सुनते हैं ex friend, ex prime minister, तो ये जो है एक्स मतलब बाहर, तो को छोड़कर मतलब से बाहर, को छोड़कर। एक्सेप्ट मतलब होता है स्वीकार करना, और एक्सपेक्ट ये क्वाइट डिफरेंट प्रोनाउंसिएशन है बट काफी क्लोज है, इसलिए मैंने एक शब्द पढ़ा दिया इसको। एक्सपेक्ट मतलब उम्मीद करना, एक्सपेक्ट करना, उम्मीद करना। मैं आपसे बहुत कुछ एक्सपेक्ट करता हूं, मैं आपसे बहुत कुछ उम्मीद करता हूं। That is the time when she expects her dad to be out of the house. यह वह समय है जिस समय वो उम्मीद करती है कि उसके पिताजी घर से बाहर होंगे। डैड बोलने में, बोलचाल में पिताजी को डैड बोला जाता है, अंग्रेजी में लोग जनरली डैड बोलते हैं, ठीक है। To be out of the house, out of the house मतलब घर से बाहर होना। आ, वो उम्मीद करती है कि उस समय उसके पापा घर पे नहीं होंगे, घर से बाहर होंगे, और इसलिए वो उस समय बोलती है कॉल करने के लिए। एक चीज I hope कि आपको यहाँ पे सीखा जा सिखाया जा सकता है। आउट ऑफ the house मतलब घर पे नहीं है और आप कहीं नहीं है और आप एग्जैक्टली बताना चाहते हैं कि वो घर पे नहीं है या कहीं पे नहीं है, तो आप कह सकते हैं आउट ऑफ स्टेशन। एक बड़ा पॉपुलर टर्म है। आपके घर पे कोई आया, पूछते हैं पापा घर पे हैं, sorry papa is out of station. यहाँ आउट ऑफ स्टेशन मतलब नहीं कि रेलवे स्टेशन या कोई स्टेशन से बाहर, मतलब जहां पे होना चाहिए वहां पे वो नहीं है, so that is called out of station.
तो I hope कि आउट ऑफ स्टेशन आप यूज करने लग जाएंगे। कोई मान लो कि मैं इंस्टीट्यूट में नहीं हूं और आपको मैं बैठा के गया कि आ, कोई आए तो बोलना कि सर कहीं गए हैं, कोई आता है मिलने तो आप बोलते हो सर सॉरी सर अभी नहीं मिल सकते, sir is out of station, मतलब सर यहाँ नहीं है। सो I hope कि आउट ऑफ स्टेशन किसी भी जगह पे जहां पे आप होना चाहिए वहां नहीं है तो आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, जबकि out of the house exactly घर के लिए ही बात की जा रही है। So let's see next sentence. You ring her up at seven fifteen expecting a hi darling from the other end. तो चलिए देखते हैं इसमें हमारे लिए क्या क्या सीखने के लिए मिल सकता है। You ring, देखो रिंग का भी बहुत सारा टर्म है जो सीखना चाहिए हमें। देखो एक तो रिंग का मतलब होता है अंगूठी, और अगर रिंग को वर्ब के रूप में हम प्रयोग करें तो बजाना, और इसके साथ अप के साथ जोड़ दे, हम जब हम अप के साथ जोड़ देते हैं तब ये बन जाता है रिंग अप, और तब इसका मतलब होता है फोन करना। और ये रिंग अप मैंने एक साथ लिखा है, रिंग अप के बीच में कोई कोई ऑब्जेक्ट आ सकता है, रिंग हर अप, ठीक है। तो फोन करना मतलब हो गया। You ring her up at seven fifteen expecting a hi darling from the other end. एक और टर्म जो आप यहाँ सीख सकते हैं, किसी भी टाइम से पहले हमें जो प्रपोजिशन का प्रयोग करना है वो होता है एट, एट प्लस टाइम। जैसे at five o'clock, at seven o'clock, at seven fifteen. तो टाइम से पहले हम क्या करते हैं प्रयोग, एट, ठीक है। वैसे ओ क्लॉक, हमने ओ क्लॉक लिख दिया, इसमें ओ क्लॉक नहीं लिखा हुआ है, बट मीनिंग सेम है, एट सेवन फिफ्टीन। इसमें लिखा एग्जैक्टली क्या होता है, जब फिक्स टाइम रहता है तो जनरली ओ क्लॉक लिखा जाता है। वैसे आप जानते हैं ओ क्लॉक का फुल फॉर्म क्या होता है? Can anybody guess what is the full form of o'clock? Nobody can. चलो नहीं आप गेस कर रहे हो तो मैं बताता हूं। ओ क्लॉक जब हम कहते हैं तो इसका मतलब होता है ऑफ the clock.
चलिए, ऑफ the clock को हम शॉर्ट में क्या कहते हैं? O'clock. No problem. You ring her up at seven fifteen expecting a hi darling from the other end. From the other end मतलब दूसरी तरफ से, from the other end means दूसरी तरफ से। आप एक्सपेक्ट करते हैं कि दूसरी तरफ से हाई डार्लिंग की आवाज आएगी, बट बट मीन्स लेकिन, the voice that falls in your ears, जो आवाज आपके कानों में पड़ती है, फॉल, फॉल मतलब गिरना, पड़ना, फॉल मीन्स गिरना आप जानते हैं, तो यहाँ पे तो गिरना नहीं, आपके कानों में जो आवाज गिरती है, गिरती है मतलब पड़ती है, आपके कानों में जो आवाज आती है, पड़ती है, <clears throat> in your ears is that of her dad, वो होती है उसके पिताजी की। What happens to you, आपको क्या होता है? हैपन मीन्स होना, हैपन मीन्स हैपन मीन्स होता है होना। You are taken aback, देखो टेकन अबैक इंपॉर्टेंट वर्ड है, सदमा लगना, धक्का लगना, सदमा लगना या धक्का लगना। You are taken aback, आपको सदमा लगता है, आपको धक्का लगता है, क्यों? क्योंकि आपने ऐसा उम्मीद नहीं किया था। You are shocked, shocked इसका सिनोनिम्स हो गया, साइनो हो गया, इसका भी मतलब हो गया टेकन अबैक। ये क्या हुआ? टेकन अबैक का शाइनो हो गया, सिनोनिम्स हो गया। Because you hear something, क्योंकि आप कुछ ऐसा चीज सुनते हैं, अनप्लीजेंट, अप्रिय। देखो अनप्लीजेंट वर्ड कैसे बना हुआ है ये मैं देखता हूं, अन प्लस प्लीजेंट। देखो किसी भी वर्ड से पहले जो आकर जुड़ जाता है वो क्या कहलाता है? प्रीफिक्स। याद करिए, हमने आपको पढ़ा रखा है प्रीफिक्स, और ये हो गया रूट। तो प्लीजेंट में अन जुड़ गया तो उल्टा मीनिंग दे दिया, अनप्लीजेंट अप्रिय। प्लीजेंट मतलब होता है सुखद या प्रिय, तो अनप्लीजेंट का मतलब क्या हो गया? अप्रिय। इसी तरह से अनएक्सपेक्टेड, अभी हमने एक्सपेक्टेड देखा था और एक्सपेक्टेड के ठीक उल्टा कर दिया क्या? अनएक्सपेक्टेड। तो आप देखो ये अनएक्सपेक्टेड वर्ड को देखो तो अन प्लस एक्सपेक्टेड, तो ये हो गया जिसकी उम्मीद नहीं हो, ना उम्मीद वाली चीज। तो कहता you hear you are taken aback, आपको सदमा लगता है, you are shocked, आपको सदमा लगता है, because you hear something unpleasant, क्योंकि आप कुछ अप्रिय और अनएक्सपेक्टेड जिसकी आपको उम्मीद नहीं हो वो चीज सुनने को मिलती है। You then can not respond, respond मतलब होता है प्रतिक्रिया व्यक्त करना, रिस्पॉन्ड का मतलब होता है प्रतिक्रिया व्यक्त करना, प्रतिक्रिया व्यक्त करना।
ठीक है, कोई जवाब नहीं दिया आपने, कोई प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं की। You then can not respond at once. At once phrase है, I hope कि फ्रेज का परिभाषा आपको याद होगा। शब्दों के सार्थक मेल जिसका अर्थ तो निकलता है लेकिन पूरा पूरा अर्थ नहीं निकलता है, फ्रेज कहलाता है। तो एट वंस दो शब्द से मिला हुआ है और इसका मतलब होता है तुरंत, करेक्ट। तो इस तरह से हमने पहला पैराग्राफ कंप्लीट कर लिया। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं हम नेक्स्ट पैराग्राफ की तरफ। You think why did she lie to me, आप सोचते हैं कि वह मुझसे झूठ क्यों बोली। You think, think मतलब सोचना। थिंक का भी कई मीनिंग देता है, अलग अलग जगहों पे अलग अलग मीनिंग क्लियर होता है। You think, आप सोचते हैं, why did she lie, lie मतलब झूठ बोलना। Why did she lie to me, वो मुझसे झूठ क्यों बोली। यहाँ लाई we one का प्रयोग किया गया, सिंपल प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस है। Why did, did की वजह से सिंपल प्रेजेंट बन गया। Why did she lie to me, वो मुझसे झूठ क्यों बोली। फीलिंग चीटेड, धोखा दिए गए महसूस करते हुए। इस टर्म को देखिए कैसे बना हुआ है, फीलिंग चीटेड, धोखा दिए गए महसूस करते हुए। You decide, decide means निर्णय लेना। To abandon, to abandon her, abandon मतलब होता है छोड़ देना, अबेंडन मीन्स छोड़ देना। एक और वर्ड है, इस सिमिलर वर्ड है एबंडेंट, वो थोड़ा स्पेलिंग चेंज हो गया, A B U N D A N T, abundant. Abundant means meaning होता है प्रचुर मात्रा में होना। तो आप इस दोनों वर्ड के जो साउंड में डिफरेंस है उसको आप ध्यान रखेंगे। तो अबेंडन छोड़ देना, अबंडेंट प्रचुर मात्रा में, स्पेलिंग डिफरेंट है, आप ध्यान रखेंगे। You decide to abandon her, आप उसे त्याग देने का निर्णय करते हैं, छोड़ देने का निर्णय करते हैं। That is, यहाँ पे ये आपको सीखना पड़ेगा क्योंकि बार बार wordology में ये वर्ड आएगा। That is, that is का मतलब होता है अर्थात। देखो इसका प्रयोग क्यों किया गया है इसमें ये समझिए। हमारा एक इंपॉर्टेंट हाईलाइटेड वर्ड है अबेंडन। अबेंडन मतलब होता है छोड़ देना। ये ए से शुरू है, ये कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट वर्ड है। तो निश्चित रूप से ये पैराग्राफ लिखने का मेन उद्देश्य यही था कि इसमें वर्ड्स आपको सिखलाए। तो अबेंडन वर्ड क्या है, अगले लाइन में उसी का जिक्र किया गया, उसी के बारे में चर्चा की गई ताकि आपको अबेंडन आपको बेहतर से समझ में आ जाए और याद हो जाए। तो अर्थात you decide to leave her completely. आप देखो अबेंडन मतलब भी छोड़ देना और लीव मतलब भी छोड़ देना।
लीव मीन्स छोड़ देना। तो ये क्या हो गया फिर? सिनोनिम्स हो गया। साइनो हो गया किसका? अबेंडन का। तो अबेंडन का साइनो क्या हुआ? लीव। अब लीव से याद आपको आना चाहिए कि एक और तरीका है लीव लिखने का, एल आई वी ई, इसका मतलब रहना होता है, और L E A V E, leave means छोड़ देना। कंप्लीटली मतलब पूरी तरह से। कंप्लीटली वर्ड कैसे बना हुआ है? Complete plus L Y. आपको मालूम है कि जो लास्ट में लगता है वो क्या करता है? कहलाता है सफिक्स। तो कंप्लीट वर्ड में क्या लग गया? एल वाई लग गया, तो बन गया कंप्लीटली, पूरी तरह से। And forever, forever, forever मतलब होता है हमेशा के लिए। फॉर एवर मीन्स हमेशा के लिए। एक गलती ना करना, ईवर नहीं बोलना इसको, एवर, फॉर एवर, हमेशा के लिए। अर्थात आप निर्णय लेते हैं कि उसके हमेशा के लिए छोड़ देना है, उसे हमेशा के लिए छोड़ देना है और पूरी तरह से छोड़ देना है। इन अदर वर्ड्स, दूसरे शब्दों में, इन अदर वर्ड्स भी बार बार आपको आएगा क्योंकि चीजों को और बेटर तरीके से समझाने के लिए इन अदर वर्ड्स का प्रयोग किया जाता है। दूसरे शब्दों में, you think of deserting her. देखो डेजर्ट भी साइनो हो गया किसका? अबेंडन का, लीव का, इसका हो गया साइनो। और इसका भी मतलब यही होता है छोड़ देना। इसका एक चीज ध्यान रखना है, उच्चारण ध्यान रखना है। इसका उच्चारण होता है डेजर्ट से बन गया डेजर्टिंग। ठीक है, ये वर्ड की बनावट क्या है आप समझिए। यहां पर लेते हैं डेजर्ट, जब नाउन के रूप में मतलब होता है प्रयोग तो इसका मतलब होता है मरुस्थल, लेकिन जब इसका वर्ब के रूप में प्रयोग किया जाता है तब इसका मतलब होता है छोड़ देना। और इसका उच्चारण क्या होता है? डेजर्ट। लेकिन ठीक देखो spelling D E double S E R T, अब इसका उच्चारण होगा डिजर्ट। अब डिजर्ट क्या होता है? एक प्रकार का मिठाई। तो आपको याद रखना पड़ेगा इसको, डिजर्ट और डेजर्ट। तो डेजर्ट मतलब मरुस्थल, लेकिन वर्ब के रूप में जब प्रयोग होगा तब क्या हो जाएगा? छोड़ देना। तो इस तरह से हमारे पास साइनो बनता जा रहा है। अबेंडन मतलब छोड़ देना, leave L E A V leave मतलब छोड़ देना, desert D E S E R T desert मतलब छोड़ देना। In other words you think of deserting her, then it comes to your mind, तब आपके दिमाग में एक बात आती है, why not to abduct her. I hope कि आप लोग लिख लिए होंगे, so that I can erase this.
आप लोग इधर भी लिख लिए होंगे। चलिए, why not to abduct her, क्यों नहीं उसका अपहरण कर ले। अब देखो यहाँ पे फिर से आपके लिए एक न्यू वर्ड हो सकता है, ए से शुरू है, एबडक्ट। एबडक्ट का सिनोनिम्स दिया हुआ है किडनैप। खूब बढ़िया से आप जानते हैं किडनैप का क्या मतलब होता है, अपहरण करना। बट थोड़ा डिफरेंस है, एबडक्ट खास करके बड़ों का किया जाता है, किडनैप किसी का भी, बच्चों का भी किया जा सकता है बल प्रयोग करके। That would teach both her and her father a lesson, इससे दोनों को सबक मिलेगा, उसको भी और उसके पिताजी को भी। अब इसमें कुछ सीखने वाले टर्म है। वुड क्या है, विल का पास्ट फॉर्म है, विल का पास्ट, will का पास्ट होता है वुड। तो गागेगी का मीनिंग मीनिंग देता है विल, तो जाहिर सी बात है पास्ट में जब गागेगी का मीनिंग देगा तो वुड होगा। हालांकि ग्रामेटिकल टर्म है, वुड का डिटेल्स में आप ग्रामर में पढ़ेंगे। That would teach both her and her father a lesson, इससे दोनों को सबक मिलेगी, उनको भी और उनके पिताजी को भी, उसको भी और उसके पिताजी को भी। एक और बोथ मीन्स होता है दोनों, दोनों को सबक मिलेगी, उसके उसको एवं उसके पिताजी को भी। और यहाँ एक ग्रामेटिकल टर्म सीखने वाली बात है कि बोथ अपने साथ हमेशा एंड लेता है। बोथ के बाद अगर दो टर्म दिया हुआ है तो एंड he आएगा, जिस तरह से बिटवीन के बाद एंड आता है, इसमें भी टू या अन्य चीज नहीं आएगा। तो इस तरह से ये पैराग्राफ क्लियर हो गया। एक बार मैं पढ़ करके इस पैराग्राफ का हिंदी कर देता हूँ। You think, आप सोचते हैं, why did she lie to me, वह मुझसे झूठ क्यों बोली। फीलिंग चीटेड, धोखा दिए गए महसूस करते हुए, you decide to abandon her, आप उसे त्याग देने का सोचते हैं। That is अर्थात you decide to leave her completely and forever, आप उसे पूरी तरह से और हमेशा के लिए छोड़ देने का निर्णय करते हैं। इन अदर वर्ड्स, दूसरे शब्दों में, you think of deserting her, आप उसे त्याग देने का सोचते हैं। Then it comes to your mind, तब आपके दिमाग में बात आती है, why not to abduct her, क्यों नहीं उसका अपहरण कर लिया जाए। That would teach both her and her father a lesson, इससे दोनों को सबक मिलेगा, उसको भी और उसके पिताजी को भी। The next day you meet her in college, अगले दिन आप उससे कॉलेज में मिलते हैं। The next day, यहाँ टर्म है, you must keep in mind, the next day, अगले दिन, you meet, meet means मिलना, हर इन कॉलेज, अगले दिन आप उससे कॉलेज में मिलते हैं। सी नोटिसेस, देखो नोटिस का कई मीनिंग होता है। एक देखो नोटिस अगर आप नाउन के रूप में यूज करो तो हो जाएगा सूचना, वर्ब के रूप में यूज करो तो हो जाएगा ध्यान देना, ठीक है, ध्यान देना।
तो यहां नोटिसेज वर्ब के रूप में यूज किया गया, she notices an aberration in your behaviour. देखो एबरेंट से बना हुआ है एबरेशन, ये भी ए से बना हुआ वर्ड है, आप समझ सकते हैं कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ये वर्ड मुख्य रूप से क्या है, एबरेंट। एबरेंट एबरेंट मीन्स होता है बदलाव, अलगाव। एबरेंट मीन्स बदलाव। एक्चुअली क्या होता है ना, नॉर्मल से जो हट कर होता है that is called aberrant, that is bit away from the norm. Norm norm से बनता है नॉर्मल, तो नॉर्म मतलब नियम या नॉर्मल जो साधारणतः होना चाहिए उससे हट करके जब होता है तो कहता कहलाता है एबरेंट। एबरेंट से बन गया एबरेशन। तो she notices an aberration in your behaviour, उसे आपके व्यवहार में एक बदलाव नजर आता है। क्या वो बदलाव आता है? क्योंकि भाई उसने फोन किया, आपने नहीं उठाया, आपके पापा ने उठाया, इसलिए गुस्सा आ गया, ठीक है। तो जाहिर सी बात है अगले दिन वो कॉलेज में आती है तो उसके प्रति व्यवहार में परिवर्तन होना स्वाभाविक है। शी नोटिसेज, तो लड़की जो है वो लड़का के व्यवहार में परिवर्तन महसूस करती है। She notices an aberration in your behaviour, वह आपके व्यवहार में बदलाव महसूस करती है, अंतर महसूस करती है। You do not behave in your usual manner, आप हमेशा की तरह व्यवहार नहीं करते। यूजुअल मतलब क्या हो गया, हमेशा की तरह, जैसा सब दिन करते थे। यूजुअल हमेशा की तरह, जैसा आप सब दिन करते थे वैसा व्यवहार आप नहीं कर रहे हैं। और मैनर मतलब हो गया तरीका, वे। तो मैनर का साइन क्या हो गया, वे, तरीका। तो कहता है you do not behave in your usual manner, आप हमेशा की तरह व्यवहार नहीं करते हैं। चलिए मैनर से एक और टर्म आपको सिखा दूं मैं। मैनर में अगर आप मैनर्स कर दें, मैनर देखो मैनर जब है तब तो हो गया तरीका, लेकिन अगर आप इसको कर दें मैनर्स तो हो गया व्यवहार। आप अक्सर सुनते होंगे कि इस लड़का के पास मैनर्स की कमी है, तो आपको मालूम होना चाहिए कि मैनर्स मतलब होता है व्यवहार। और अक्सर बच्चों को सिखाया जाता है, क्या सिखाया जाता है, देखो नीचे मैं लिख रहा हूं, manners and etiquettes, manners and etiquettes मतलब आचार व्यवहार, मतलब बात व्यवहार या तौर तरीका जिसको कह लो, तौर तौर तरीका कहते हैं ना, मैनर्स एंड एटिक्वेट्स होने चाहिए सब में, कैसे व्यवहार करना है, कैसे बात करना है, क्या करना है, ठीक है। एटिक्वेट्स, मैनर्स एंड एटिक्वेट्स बहुत पूछता है, एटिक्वेट्स का स्पेलिंग भी कंपटीशन में। तो you do not behave in your usual manners, आप हमेशा की तरह व्यवहार नहीं करते हैं। सी वंडर्स, वंडर, वंडर बहुत कॉमन वर्ड है, वंडर मतलब होता है आश्चर्य होना। She wonders what has led to this aberrant behaviour. She wonders, उसे आश्चर्य होता है, what has led, देखो लेड अब समझने वाली टर्म्स है आपके लिए, ये लेड यहां पे ध्यान रखो कि लेड टू है, और लेड टू का मतलब होता है कारण होना, लेड टू का मतलब होता है कारण होना। ये लेड टू बना कैसे वर्ड, ये देख लेते हैं। चलिए नीचे देखते हैं, जगह हमारे पास बन जाएगा काफी। मेन वर्ड है लीड, लीड we one है, इसका we to होता है लेड, और we three भी होता है लेड। यहां पर जो यूज किया गया है हैज, हैज के बाद क्या आता है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में, हैज प्लस we three, तो निश्चित रूप से ये we three का प्रयोग किया गया लेड। अब देखो लीड का मतलब क्या होता है, नेतृत्व करना, नेतृत्व करना, और जो नेतृत्व करता है क्या होता है, आगे बढ़ता है, आगे बढ़ना। तो कोई भी चीज आगे बढ़ेगा तो वही काम करेगा, तो काम करेगा तो इससे क्या बन जाएगा, इससे बन गया कारण होना। देखो हमारे कोई भी चीज होने का कारण होता है ना, कुछ भी हम करते हैं तो उसका कारण होता है, तो that is called lead to. जैसे your absence, your absence leads to your failure, तुम्हारी अनुपस्थिति तुम्हारे असफलता का कारण बनता है। अब देखो लीड से ही एक वर्ड बन गया लीडर, नाउन बन गया लीडर, नेता। नेता क्या करता है, नेतृत्व करता है। इसको लीडर को ही अगुआ भी बोलते हैं, क्योंकि ये आगे बढ़ता है, आगे चलता है, इसलिए इसको अगुआ भी बोलते हैं। तो I hope कि आपको ये समझ में आएगा। She wonders what has led to this aberrant. आप देख लो फिर से आ गया एबरेंट, एबरेंट से ही बना हुआ है क्या, एबरेशन। एबरेंट मतलब बदला हुआ, या एडजेक्टिव का काम कर गया, बिहेवियर नाउन है, नाउन से पहले आ गया। तो यहाँ पे क्या हुआ, बदला हुआ। तो she wonders what has led to this aberrant behaviour, उसे आश्चर्य होता है कि आखिर यह बदले हुए व्यवहार का कारण क्या है। She asks you innocently, वह आपसे भोलेपन से पूछती है। देखो asks you innocently, innocently, innocent आप सब लोग खूब जानते होंगे, निर्दोष, भोला भाला। इसमें एल वाई लग गया तो हो गया इनोसेंटली, भोलेपन से। She asks you innocently, वह एकदम भोला बनकर के भोलेपन से पूछती है, why are you behaving thus. देखो दस, दस मतलब इस प्रकार। Why are you behaving thus, तुम इस प्रकार से व्यवहार क्यों कर रहे हो। Why are you behaving thus, तुम इस प्रकार से व्यवहार क्यों कर रहे हो। अब देखो charmed by her innocence, charmed by her innocence, your plan of abducting her falls into abeyance. Charmed, charmed मतलब होता है आकर्षित होकर, आकर्षित होना, कोई भी सुंदर चीज को देखकर, ब्यूटी, चार्म मतलब ब्यूटी, चार्म्ड ब्यूटी से मोहित हो जाना, तो आकर्षित होकर, चार्म्ड बाय हर इनोसेंस, उसके भोलेपन से आकर्षित होकर, यहाँ भोलेपन का मीनिंग दिया गया, चार्म्ड बाय हर इनोसेंस, उसके भोलेपन से आकर्षित होकर, your plan of abducting, abducting अभी हमने पढ़ा था अपहरण करना, उसको अपहरण करने की योजना, फॉल्स इनटू एबियंस, स्थगित कर देना, छोड़ देना, इसका मीनिंग हो गया स्थगित कर देना। स्थगित कर देना का मतलब क्या हो गया, कुछ समय के लिए छोड़ देना। तो ये भी साइनो हो गया। ड्रॉप साइन, आपने देखा कि अबेंडन, लीव, डेजर्ट, और अब नया आ गया फॉल्स इनटू एबियंस। तो ये सब क्या हो गया, सिनोनिम्स, छोड़ देना, स्थगित कर देना, ड्रॉप कर देना किसी प्रोग्राम को, तो ड्रॉप भी एक साइनो हो गया। That is you drop it temporarily. Drop, अब देखो यहाँ ड्रॉप एक वर्ड है, ड्रॉप मतलब बूंद भी होता है। ड्रॉप का मतलब अगर नाउन के रूप में हम यूज करेंगे तो हो जाएगा बूंद।
लेकिन वर्ब के रूप में यूज करेंगे तो इसका भी मतलब होता है ना छोड़ देना। अक्सर आप कहते हो कृपया मुझे फलाने चौक पे छोड़ दो, please drop me at Shankar Chowk, कृपया मुझे शंकर चौक पे छोड़ दो। तो ड्रॉप मतलब क्या, पहुंचा देना, छोड़ देना। किसी काम को कहीं जा रहे हैं रास्ते में, तो ड्रॉप का मतलब मेनली क्या होता है ना, पटक देना भी होता है। आप रास्ते जा रहे हो कहीं और, और वहां बीच में किसी को ड्रॉप कर दिया, मतलब बीच में छोड़ दिए, तो that is called drop. तो that is you drop it temporarily. Temporarily का मतलब होता है अस्थायी रूप से। टेम्पोरेरली का मतलब होता है अस्थायी रूप से। अस्थायी का उल्टा हो गया, ये हो गया अस्थायी रूप से। तो the plan is dropped मतलब क्या हुआ, the plan योजना, ड्रॉप्ड छोड़ दिया गया, for the time being. For the time being एक फ्रेज आ गया यहाँ पे, आपको याद कर लेना पड़ेगा, कुछ समय के लिए। तो I hope कि ये पैराग्राफ भी आपका क्लियर होगा। She then tells you, तब वो आपसे कहती है, I am pregnant darling, कि मैं गर्भ से हूं प्यारे। प्रेग्नेंट, इसको प्रेग्नेंट नहीं करेंगे, pregnant. She then tells you, तब वो आपसे कहती है, I am pregnant darling, कि प्रिय मैं गर्भ से हूं। Pregnant, you must remember pronunciation of this word as well as spelling of this word. इसको प्रेग्नेंट नहीं पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, प्रेग्नेंट। प्रेग्नेंट, प्रेग्नेंट मतलब गर्भ से। गर्भ से का मतलब आप जानते हैं, मतलब कि बच्चा पेट में पलना, इसके लिए लोग पांव भारी हो जाना भी बोलते हैं। इंग्लिश में भी इसके लिए कई वर्ड्स हैं जो स्पेशली रूट वर्ड्स के क्लास में हम डील करेंगे। I am pregnant darling, you are taken aback by this piece of news. इस खबर को सुनकर आपको फिर सदमा लगती है। टेकन अबैक, अभी हमने आप पढ़ा टेकन अबैक का सिनोनिम्स क्या था, शॉक्ड। तो you are taken aback मतलब you are shocked by this piece. Piece मतलब होता है टुकड़ा, देखो spelling P I E C, piece मतलब टुकड़ा। और एक स्पेलिंग और होता है P E A C E, piece. Piece मतलब होता है शांत या शांति, ठीक है। तो you are taken aback by this piece of news, इस खबर को सुनकर के आपको सदमा लगता है, धक्का लगता है। बीइंग अनमैरिड, अविवाहित होते हुए, बीइंग अनमैरिड, अविवाहित होते हुए, देखो अनमैरिड भी कैसे बना हुआ है, मैरिड, मैरिड मतलब शादीशुदा, अन लग गया तो उल्टा हो गया, अनमैरिड तो मैरिड का एंटो क्या हो गया, अनमैरिड। बीइंग अनमैरिड, बीइंग मतलब होना, अविवाहित होते हुए, बोथ ऑफ you think, आप दोनों सोचते हैं, it is going to be problematic. देखो प्रॉब्लम, प्रॉब्लम मतलब समस्या, अब प्रॉब्लमेटिक मतलब क्या, समस्या से भरा, तो ये एडजेक्टिव बन गया। गोइंग टू बी प्रॉब्लमेटिक, या समस्या से भरा होने वाला है, या एक समस्या खड़ी करने वाली है। You ask her to go for abortion, you ask her to go for abortion. देखो ask for, ask her to go for, यहाँ एक फ्रेज आ गया। देखो गो मतलब होता है जाना और गो फॉर मतलब हो गया अपनाना। वैसे थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो आप समझ सकते, गो मतलब जाना, फॉर मतलब के लिए, तो के लिए जाना मतलब क्या, उस चीज को अपनाना। तो ask her to go for abortion, abortion मतलब होता है गर्भपात। देखो abortion word, you must see this word abort. Abort means क्या होता है, आप गेम खेल रहे होते हो, उस गेम को बीच में ही छोड़ते हो, पूरा गेम खत्म नहीं हुआ और बीच में ही छोड़ते हो, तो क्या कहता है, एबॉर्ट। आपसे ऑप्शन मांगता है एबॉर्ट या कंटिन्यू। तो अगर आप एबॉर्ट कहते हो तो आप बाहर निकल जाते हो, बीच में से ही गेम खेलना छोड़ देते हो। तो एबॉर्ट, एबॉर्ट मतलब क्या होता है, बीच में ही कोई चीज को छोड़ना, बीच में ही छोड़ना, बीच में ही छोड़ना मतलब कि कोई काम कर रहे थे उस बीच में ही छोड़ दिए, काम को पूरा होने से पहले, ठीक है, मतलब कि वो कामयाब हुआ नहीं हुआ। तो इस एबॉर्ट से बन गया अबॉर्शन। अबॉर्शन मतलब हो गया गर्भपात। गर्भपात भी क्या होता है, जब तक नाइन मंथ्स नहीं पूरा हो तब तक तो काम पूरा नहीं हुआ। तो नौ महीना बच्चा के पेट में रहने से पहले ही अगर उसको मार दिया जाए, बाहर निकाल दिया जाए, तो that is called गर्भपात। क्या कहलाता है, गर्भपात। तो गर्भपात कराने के लिए क्या कहलाता है, एबॉर्शन। अब देखो एबॉर्ट से बन गया एबॉर्शन। अबॉर्ट से एक और वर्ड बनता है, एडजेक्टिव बनता है, that is abortive. Abortive, abortive effort. अक्सर लोग कहते हैं एबॉर्टिव एफर्ट, नाकामयाब कोशिश।
एबॉर्टिव, एबॉर्टिव मतलब नाकामयाब। Let me write down, नाकामयाब। और कोशिश के लिए एफर्ट आप लगा दी, एफर्ट लगा दो, आप हो जाएगा। तो एबॉर्शन वर्ड कैसे बना समझ में आ गया। What is abortion? Abortion क्या होता है? If a woman has an abortion, अगर एक औरत गर्भपात करवाती है, अगर एक औरत गर्भपात करवाती है, देखो यहाँ पे वुमेन एक चीज है जो आपको सीख लेना चाहिए। वुमेन सिंगुलर है तो इसको बोलते हैं वुमेन, ठीक है। लेकिन इसको जब प्लुरल कर देते हैं तब इसको बोलते हैं वीमेन। तो वुमेन मतलब औरत, वीमेन मीन्स बहुत सारी औरतें। ये आपको याद रखना चाहिए कि उच्चारण कैसे करते हैं। If a woman has an abortion, अगर एक औरत गर्भपात करवाती है, शी इंड्स, इंड्स मतलब खत्म करना, हर प्रेगनेंसी, अपने गर्भ को, प्रेगनेंसी मतलब गर्भ, अपने गर्भ को खत्म करवा लेती है डेलिबरेटली। डेलिबरेटली का मतलब होता है जानबूझकर। ये वर्ड आप बार बार प्रयोग कर सकते हैं, जानबूझकर। आप कह सकते हैं कि मैं क्लास में लेट से आता हूं, मैं कोई जानबूझकर के लेट से थोड़ी ना आता हूं। कोई भी काम आप जानबूझकर करते हैं, you do work deliberately, you do work, इसके लिए और आगे वर्ड हम बताएंगे एडवर्टेंटली। तो प्रेगनेंसी क्या करते हैं, she ends her pregnancy deliberately, वह जानबूझ करके अपने गर्भ को खत्म करवा लेती है। So that, so that means ताकि, आप याद कर ले, बार बार आएगा आपको। सो that means ताकि, ताकि का मतलब क्या हो गया, जिससे कि। The baby is not born alive, बच्चा जिंदा जन्म ना ले सके। बॉर्न मतलब होता है जन्म लेना, और अलाइव का मतलब हो गया जिंदा, अलाइव मीन्स जिंदा, ताकि बच्चा जिंदा जन्म ना ले सके। गर्भपात क्यों करवाते हैं लोग, बच्चे को क्यों गिराता है, ताकि बच्चा मर जाए, खत्म हो जाए। और कई बार क्या होता है, प्रॉब्लम्स भी होती है, तब भी करवाना पड़ता है। इन अदर वर्ड्स, दूसरे शब्दों में, the seed, seed, seed मतलब बीज, सीड का मतलब क्या हुआ, बीज। Seed is not allowed to develop properly. Allowed, allowed मतलब क्या होता है, अनुमति देना। डेवलप मतलब विकास करना, प्रॉपरली मतलब, प्रॉपरली मीन्स सही तरीके से।
The seed is not allowed to develop properly, proper properly, बीज को सही तरीके से विकसित नहीं होने दिया जाता है। सिमिलरली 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 देखो, ठीक इसी प्रकार या उसी प्रकार, ठीक इसी प्रकार, if the plan, plan मतलब योजना, if the plan अगर कोई योजना, और ओ आर और या, अरेंजमेंट मीन्स व्यवस्था, if the plan और अरेंजमेंट गोज रॉन्ग, अगर कोई योजना गड़बड़ हो जाती है, before it can develop properly, इससे पहले कि यह पूरी तरह से विकसित हो, we call it an abortion, तो हम इसे एबॉर्शन कहते हैं, हम इसे गर्भपात कहते हैं। Thought without action is abortion. Thought मतलब विचार, देखो थिंक, थिंक का फॉर्म चलता है thought thought, think thought thought. तो थिंक मतलब सोचना, लेकिन थॉट मतलब जब नाउन के रूप में लिया तो इसका क्या मतलब हो गया, विचार। थॉट विदाउट एक्शन, सोच तो लिया, कोई प्लानिंग तो बना लिया, बट एक्शन में तब्दील नहीं किया, is abortion कहलाता है गर्भपात, मतलब विचारों को बीच में ही छोड़ देना। तो <clears throat> चलिए इस पैराग्राफ को पूरा एक बार हिंदी कर देते हैं। She then tells you, तब वो आपसे कहती है, I am pregnant darling, कि मैं गर्भ से हूँ प्रिय। You are taken aback by this piece of news, आपको यह खबर सुनकर के सदमा लगता है। बीइंग अनमैरिड, अविवाहित होते हुए, both of you think it is going to be problematic, आप दोनों सोचते हैं कि यह तो समस्या खड़ी करने वाली होने जा रहा है। You ask her to go for abortion, आप उससे कहते हैं कि गर्भपात करवा लो। What is abortion? Abortion क्या होता है? If a woman has an abortion, अगर कोई औरत गर्भपात करवाती है, she ends her pregnancy deliberately, वह जानबूझ करके अपने गर्भ को खत्म कर लेती है, so that the baby is not born alive, ताकि बच्चा जिंदा जन्म ना ले सके। इन अदर वर्ड्स, दूसरे शब्दों में, the seed is not allowed to develop properly, दूसरे शब्दों में कहें तो बीज को सही ढंग से विकसित नहीं होने दिया जाता है। सिमिलरली, ठीक इसी प्रकार, if the plan और arrangement goes wrong before it can develop properly, अगर कोई व्यवस्था या कोई योजना सही ढंग से विकसित होने से पहले ही खराब हो जाती है, we call it an abortion, तो इसे भी हम एबॉर्शन कहते हैं। Thought without action is abortion, कोई प्लानिंग तो कर लिया, कोई विचार तो रख लिया, बट उसको काम में तब्दील नहीं किया, so this is also called abortion. तो चलिए एक बार मैं फिर से पूरे पैसेज को पढ़ देता हूं आपके लिए, ताकि आपको कहीं प्रोनाउंसिएशन और पढ़ने में दिक्कत ना हो और आपको हिंदी लगाने में भी I hope की दिक्कत ना हो।
Your girlfriend asks you to telephone her between seven and eight P M. आपकी गर्लफ्रेंड आपसे कहती है कि आप उसे सात एवं आठ बजे के बीच में फोन करिए। That is the time when she expects her dad to be out of the house. यह वही समय होता है जिस समय उसे उम्मीद होती है कि उसके पिताजी घर से बाहर होंगे। You ring her up at seven fifteen expecting a hi darling from the other end. आप उसे सवा सात बजे फोन करते हैं यह उम्मीद करते हुए कि दूसरे तरफ से हाय डार्लिंग की आवाज आएगी। But the voice that falls in your ears is that of her dad. लेकिन आपके कानों में जो आवाज पड़ती है वो होती है उसके पिताजी की। What happens to you? आपको क्या होता है? You are taken aback. आपको सदमा लगता है। You are shocked. आपको सदमा लगता है because you hear something unpleasant और unexpected. आप कुछ ऐसी चीजें सुन, सुनते हैं जो अप्रिय होता है या जिसकी आपको उम्मीद नहीं होती है। You then can not respond at once. आप तुरंत में कोई जवाब नहीं दे पाते हैं। <clears throat> You think why did she lie to me? आप सोचते हैं कि वह मुझसे झूठ क्यों बोली। Feeling cheated you decide to abandon her. धोखा दिए गए महसूस करते हुए आप निर्णय लेते हैं कि उसे छोड़ दे। That is अर्थात you decide to leave her completely and forever. आप निर्णय लेते हैं कि उसे पूरी तरह से और हमेशा के लिए त्याग दे, छोड़ दे। इन अदर वर्ड्स, दूसरे शब्दों में, you think of deserting her. आप उसे त्याग देने का सोचते हैं। Then it comes to your mind, तब आपके दिमाग में बात आती है, why not to abduct her, क्यों नहीं उसका अपहरण कर ले। That would teach both her and her father a lesson. इससे दोनों को सबक मिलेगा, उसको भी और उसके पिताजी को भी। The next day you meet her in college. अगले दिन आप उससे कॉलेज में मिलते हैं। She notices an aberration in your behaviour. वह आपके व्यवहार में एक बदलाव महसूस करती है। You do not behave in your usual manner. आप हमेशा की तरह व्यवहार नहीं करते हैं। She wonders what has led this led to this aberrant behaviour. उसे आश्चर्य होता है कि आखिर क्या कारण है इस बदले हुए व्यवहार का। She asks you innocently. वह भोलेपन से आपसे पूछती है, why are you behaving thus, कि तुम इस तरह से क्यों व्यवहार कर रहे हो। चार्म्ड बाय हर इनोसेंस, उसके भोलेपन से आकर्षित होकर, मोहित होकर, your plan of abducting her falls into abeyance. अस्थायी रूप से आपकी उसकी आप जो उसको अपहरण करने की योजना है उसको आप स्थगित कर देते हैं। That is अर्थात you drop it temporarily. आप इसे अस्थायी रूप से त्याग देते हैं, छोड़ देते हैं। The plan is dropped for the time being. योजना को कुछ समय के लिए छोड़ दिया जाता है। She then tells you, तब वो आपसे कहती है, I am pregnant darling, कि मैं गर्भ से हूँ डार्लिंग, प्यारे। You are taken aback by this piece of news. आप इस खबर को सुनकर फिर से आपको सदमा लगता है। बीइंग अनमैरिड, अविवाहित होते हुए, both of you think it is going to be problematic. आप दोनों सोचते हैं अरे ये तो समस्या खड़ी करने जा रही है। You ask her to go for abortion. आप उसे कहते हैं कि गर्भपात करवा लो। What is abortion? What is abortion? Abortion क्या होता है?
If a woman has an abortion, अगर कोई औरत गर्भपात करवाती है, she ends her pregnancy deliberately, वो जानबूझ करके अपने गर्भ को खत्म कर लेती है, so that the baby is not born alive, ताकि बच्चा जिंदा नहीं जन्म ले सके। इन अदर वर्ड्स, दूसरे शब्दों में, the seed is not allowed to develop properly, बीज को सही ढंग से विकसित नहीं होने दिया जाता है। Similarly if the plan or arrangement goes wrong, अगर कोई योजना या कोई व्यवस्था गड़बड़ हो जाती है, before it can develop properly, इससे पहले कि ये सही ढंग से विकसित हो, we call it an abortion, तो इसे हम गर्भपात कहते हैं। Thought without action is abortion, कोई विचार को काम में ना डाले तो इसे भी हम गर्भपात कहते हैं विचारों का। तो किसी विचार को ले लेना लेकिन उस पर क्रियान्वयन नहीं करना भी एबॉर्शन कहलाता है। Thank you very much for lesson one. Once again, thank you very much for being with me.